नमस्कार दोस्त, कैसे हैं? सभी ठीक होंगे उम्मीद करते हैं। काफ़ी समय हो गया लेक्चर रिकॉर्ड किए हुए, अपलोड किए हुए, लेकिन ठीक है, अब कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे। तो कुछ पॉलिटिकल साइंस के वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, कुछ geography के हैं, बट आज जो स्टार्ट करेंगे, आज हम स्टार्ट करेंगे geography 11th class. और geography 11th class में भी जो physical geography है उसे। अब इस physical geography को स्टार्ट करने का कारण यही है कि 11th के कुछ टॉपिक्स हैं वो कंटिन्यू कर सकें और उन्हें बेहतर तरीके से समझ सकें, समझा सकें। देखिए, जो physical geography ये है, ये 11th class की, इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों में ही मैंने कई मामले देखे हैं, कई बच्चे देखे हैं जिनके साथ समस्या ये होती है कि साहब पढ़ लिया, कोर्स पूरा हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, आता कुछ नहीं है। पढ़ कईयों को आता है तो फिर वो बेसिक से नहीं आता है। तो 11th class geography जो है, सिक्स और सेवन्थ क्लास को पढ़ लेने के बाद 11th class ऐसा लगता है कि हाँ काफ़ी कुछ हमें आता है। और सिक्स, सेवन्थ और 11th class को पढ़ने के बाद फिर फर्स्ट ईयर में ऐसा लगता है, फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर तो physical geography सविंदर सिंह सर की, उसके बहुत सारे पार्ट्स हमें ऐसा लगता है कि वो भी आते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब ये नींव का काम करती है, फाउंडेशन का काम करती है। और एनसीईआरटी पढ़े बिना तो कोई इंसान आगे पढ़ ही नहीं सकता, मानना यही है। ठीक है, तो अब इसमें जो मेन मुद्दा है वो ये है कि हमें इसमें पढ़ना है भूगोल। अब भूगोल से क्या मतलब है? भूगोल से मतलब है कि हम इसका इंग्लिश वर्ड देखें, geography, इंग्लिश वर्ड geography. और geography में जो हमें मिलता है geo, और यहाँ से उठा लेते हैं हम लोग ग्राफोस, geo और ग्राफोस। और जब इस geo और ग्राफोस को हम देखते हैं तो इसका मतलब निकलता है हमारे पास, geo का मतलब तो पृथ्वी और ग्राफोस का मतलब है अध्ययन। तो हमें किसका अध्ययन करना है? पृथ्वी का अध्ययन, विवरण समझना है हमें, पृथ्वी क्या है, क्यों है, कैसे है, क्योंकि इसी पे तो सब लोग रह रहे हैं, इसी के ऊपर तो हमारा जीवन व्यतीत हो रहा है, यही तो एक ग्रह है हमारे पास जहाँ जिसके बारे में हम सब कुछ समझने की कोशिश कर रहे हैं, रह रहे हैं, बर्बाद भी कर रहे हैं इसे। तो कहने का मतलब है कि जब हिंदी वर्ड निकालते हैं तो हिंदी वर्ड में हमें इतना कुछ नहीं निकलता है जितना इंग्लिश वर्ड से हमें निकल जाता है। जब एनसीईआरटी बुक से इसे पढ़ने की कोशिश करते हैं तो ये मिलता है कि कुछ यूनिट्स में इसको डिवाइड कर रखा है, जैसे भूगोल एक विषय के रूप में, पृथ्वी की उत्पत्ति विकास, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, महासागर महाद्वीपों का वितरण, फिर खनिज एवं शैल, भू आकृतिक प्रक्रियाएं, भू आकृति तथा उनका विकास, वायुमंडल एटसेट्रा करके चैप्टर्स हैं सारे के सारे। तो कहने का मतलब ये बहुत कुछ हद तक जो पृथ्वी की जो मुख्य मुख्य चीज़ें हैं, बहुत छोटे शब्दों में, बहुत छोटे लेवल पर उसे समझाने की इसमें कोशिश है। अब जैसे थोड़ा चैप्टर में आगे बढ़े अगर, तो फर्स्ट चैप्टर इसमें भूगोल एक विषय के रूप में, हालांकि ज़्यादा तो नहीं है इसमें, लेकिन फिर भी इसे पढ़ लेना समझदारी है, इसे छोड़ देना समझदारी नहीं है। जो इलेवेंथ वाला है वो तो ये डायग्राम देखता ही होगा, जानता ही होगा। इस डायग्राम के अंदर बता रखा है कि सारे के सारे जो भूगोल है उनका संबंध कैसे कैसे है। जैसे एक है प्राणी भूगोल, पादप भूगोल, मृदा भूगोल, समुद्र विज्ञान, जलवायु विज्ञान, भू आकृति विज्ञान। तो जिस जिस विषय को पढ़ने के लिए थोड़े विज्ञान के तत्वों की सहायता लेते हैं उसमें विज्ञान लग जाता है, जिसको हम विज्ञान की सहायता से पढ़ने की कोशिश करते हैं। जैसे जलवायु विज्ञान, मौसम के बारे में पढ़ते हैं हम लोग, बारिश आएगी नहीं आएगी, हालांकि ये आकलन झूठे हैं, प्रकृति को कुदरत को अच्छे से समझना नामुमकिन है, पर फिर भी प्रयास है कि बारिश आएगी नहीं आएगी, सूखा पड़ेगा, कोई और प्राकृतिक आपदा आएगी नहीं आएगी, क्योंकि कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है भारत की, और बिना मौसम की जानकारी के तो कुछ कर नहीं सकते। ऐसे ही समुद्र विज्ञान, बारिश जो होती है समुद्र के जल के वाष्पीकरण के द्वारा ही तो होती है, तो समुद्र विज्ञान की जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अधिकांश लेवल पर, सबसे बड़े लेवल पर जो हम यातायात करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन करते हैं सामानों का, जहाज़ों से ही करते हैं। जब इस पृथ्वी पे, इस महाद्वीप पे सारे संसाधन खत्म हो जाएंगे तो इंसान की दौड़ महासागर की ओर ही है, इसलिए पूरी दुनिया महासागरों के ऊपर कब्जा करने में लगी है कि ज़्यादा से ज़्यादा यातायात का मार्ग, ट्रांसपोर्टेशन का कंट्रोल उस पर्टिकुलर देश का हो जो समुद्र के अंदर सबसे ज़्यादा ट्रेड करता है। ऐसे मृदा भूगोल, मिट्टी के बारे में देखना, जानना, पहचानना, कहीं लाल मिट्टी होती है, कहीं पीली मिट्टी होती है, कहीं काली मिट्टी होती है। काली मिट्टी कपास के लिए होती है, तो मिट्टी का भी तो है फंडा, तो मृदा विज्ञान। ऐसे ही पादप भूगोल, पेड़ पौधों के बारे में पढ़ना, जानना, करना। जैसे विषुवतीय रेखा की बात करें, जीरो डिग्री के आसपास भी सदा बहार वन पाए जाते हैं। जैसे विषुवत रेखा के आसपास की बात करें, यहाँ पे जैसे हम लोग बात करें विषुवत क्षेत्र, यहाँ भी सदा सदाबहार वन पाए जाते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट। और शीतोष्ण क्षेत्र, टेम्परेट जोन, टॉरिड और टेम्परेट है ना, यहाँ पे भी आपको इस टाइप के मिलते हैं। अंतर क्या है? अंतर सीधा सा है कि जब आप विषुवत रेखा पे आप देखोगे ना, जीरो डिग्री साढ़े तेईस डिग्री के आसपास बहुत सारी विविधता पाई जाएगी जंगलों में पेड़ पौधों की, अलग अलग टाइप के पेड़, अलग अलग टाइप के, छोटे बड़े लंबे लंबे पत्ते वाले, फ्रूट्स वाले, कांटे वाले, पता नहीं कौन कौन से। लेकिन जैसे ही आप शीतोष्ण क्षेत्र में देखोगे, एक ही टाइप के पेड़ लगातार मिलेंगे। हो गया ना वनस्पति विज्ञान। तो ये बात है, जबकि है तो दोनों तरफ सदाबहार ये चीज़। ऐसे ही आप पढ़ लेते हैं प्राणी भूगोल के बारे में कि कैसे दुष्ट प्राणी ने पृथ्वी को बर्बाद किया। प्राणी भूगोल, कहाँ जनसंख्या कम है, कहाँ ज़्यादा है, क्यों है, कैसे प्राणी आया, कैसे बंदर से इंसान बने, ये सब चीज़ें मनुष्य के बारे में ज़्यादा जानकारी एकत्रित करना। ऐसे ही मानव भूगोल प्रॉपर ही इंसान को डेडिकेटेड है, जनसंख्या कहाँ है, कितनी है, क्यों है, वहाँ इतनी है तो वहाँ इतनी क्यों है, फिर जनसंख्या के अंदर पुरुष कितने हैं, महिलाएँ कितनी हैं, फिर पुरुष महिलाओं के रूप में शिशु ले लेंगे, शिशु में जो बालक हैं बालिकाएं हैं वो कितने हैं कितने नहीं हैं, वृद्ध हैं कितने कितने नहीं हैं, जनसंख्या का घनत्व कितना है, अरुणाचल प्रदेश का सत्रह जनसंख्या घनत्व है वो इतना क्यों है, तीन सौ बयासी भारत का है उतना क्यों है, इस टाइप से। बिहार का सबसे ज़्यादा है, हज़ार प्लस है, तो घनत्व हो गया। तो वहाँ पे फिर आप लिंग भी देखेंगे, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग ज़्यादा है, महिलाएं कम है तो क्यों कम है, क्या उनके साथ भेदभाव किया जाता है, क्या महिलाओं को जो बच्चियाँ होती हैं उनको जन्म देते ही मार दिया जाता है, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। फिर ऐसे आप निकालते हैं कि वहाँ के लोगों का खान पान कैसा है, शिक्षा कैसी है, बीमारियाँ कौन सी है, किन किन बीमारी से लोग ज़्यादा मरते हैं, ये इस टाइप का। सेकेंड ईयर मतलब थर्ड सेमेस्टर है जो उसकी बातें हैं ये कहने मतलब। ऐसे ही पर्यावरण भूगोल के बारे में बात करेंगे, इस पर्यावरण में क्या क्या पाया जाता है, मिट्टी पाई जाती है, सूर्य का प्रकाश, चंद्रमा और उससे होने वाली क्रियाएं, कि सूर्य का प्रकाश किन किन चीज़ों को प्रभावित करता है, कैसे कैसे करता है, चंद्रमा कैसे कैसे प्रभावित करता है चीज़ों को, ज्वार भाटा लाने में चंद्रमा की क्या भूमिका है, आंधी तूफान आने में हवा की क्या भूमिका है, आंधी तूफान आने में हवा को जनरेट करने में सूर्य की क्या भूमिका है, तो पूरा पर्यावरण ऑल ओवर है ना। ऐसे ही सांस्कृतिक भूगोल, ज़्यादातर लोगों की इच्छा होती है कि हमारे कल्चर वाले लोगों के साथ ही रहें। जैसे बिहार में छठ पूजा की जाती है, लेकिन जब वो बिहार के लोग राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र ऐसे एरिया में आते हैं, पंजाब जैसे एरिया में आते हैं, तो वहाँ उन्हें छठ पूजा मनाने वाला कोई मिलता नहीं है।
तो बिहार समुदाय, बिहार के जो बिहारी लोग हैं, ये एक ही समुदाय के लोग कोशिश करेंगे कि हम एक ही जगह रहें ताकि छठ पूजा तो एंजॉय कर सकें। तो उनका कल्चर, उनका खान पान, उन्हें कलेक्ट, उन्हें साथ बनाए रखता है। और ऐसे ही बहुत सारे हैं भौगोलिक चिंतक आए हैं बहुत सारे, सामाजिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, कि भूगोल को राजनीति कैसे प्रभावित करती है। तो जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ की राजनीति अलग होगी, मैदानी क्षेत्र की राजनीति अलग होगी। मैदानी क्षेत्र के अंदर आप अलग प्रकार के वादे करेंगे, पहाड़ी क्षेत्र में अलग प्रकार के वादे करेंगे, सरकारों के वादे तोड़े भी अलग टाइप से जाएंगे। तो हर चीज़ भूगोल को प्रभावित करती है, ये मान लीजिए आप, या भूगोल हर चीज़ को प्रभावित करता है, ये मान लीजिए आप। जनसंख्या भूगोल, वही बात, जनसंख्या घनत्व, वृद्धि दर, मृत्यु दर, साक्षरता दर, ये सब कुछ। आर्थिक भूगोल, अब आर्थिक भूगोल में हम जब बात करेंगे तो सिंपल फंडा समझेंगे कि उद्योगों से रिलेटेड, किसी इंसान ने उद्योग लगाए, क्यों लगाए, समाज कल्याण के लिए कोई उद्योग लगाता नहीं है, सब निजी फायदे के लिए लगाते हैं, तो उसे उस जगह लगाने से फ़ायदा क्या है। उद्योगों के बारे में पढ़ते हैं, उस उद्योग में काम करने वाले मजदूर कहाँ से आएंगे, क्या उन मजदूरों की आय रहेगी, क्या उनको सुविधाएं दी जाएगी, उद्योग किस प्रकार का होगा, उद्योग से पर्यावरण को क्या नुकसान होगा, उद्योग के प्रति सरकार की क्या नीति होगी, उद्योग से देश को क्या फ़ायदा होगा, विश्व को क्या फ़ायदा होगा, उद्योगपति को क्या फ़ायदा आएगा, ये पूरा का पूरा आर्थिक भूगोल है ना। ऐसे ही आर्थिक सांख्यिकी, जब आप जनसंख्या गणना करते हैं हर दस साल में, पाँच साल में, ऐसे हर चार चार साल के अंदर फॉरेस्ट रिपोर्ट आती है, दो हज़ार सत्रह में आई, चार साल जोड़ लो, फिर चार साल जोड़ लो, हर चार चार साल में आती है फॉरेस्ट की रिपोर्ट। तो जब आप गणना, आंकड़ों की गणना करते हो, इतने मर गए, इतने पैदा हो गए, इतने पेड़ थे, इतने नहीं हैं, इतने होने चाहिए, आंकड़े जहाँ निकालने की बात हो जाती है वो सांख्यिकी। और ऐसे करके पूरा फिर ये भू आकृतिक विज्ञान, ये मान लो भू आकृति के बिना तो कोई भूगोल पढ़ ही नहीं सकता, जो हम इस इलेवंथ में पढ़ना चाह रहे हैं कि महाद्वीप कैसे बनते हैं, महासागर कैसे बनते हैं, पर्वत कैसे बनते हैं, झीलें कैसे तैयार होती है, नदियाँ कैसे बनती है, नदियों के डेल्टे कैसे बनते हैं, मुहाना कैसे बनते हैं, U shape valley, V shape valley कैसे बनता है, गॉर्ज कैसे बनता है, सब कुछ। सतपुड़ा हिमालय पर्वत की एक बात है, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ समझाने में, कि अगर आप बात करते हो हिमालय की, तो हिमालय वलन खा करके मोड़दार पर्वत है, कि दो प्लेटें पास में ही वलन पैदा हुआ और अवसादों में वलन पैदा होने की वजह से हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। जबकि सतपुड़ा, भाई नर्मदा ताप्ती नदी नहीं है क्या, इसके बीच में बनने वाला सतपुड़ा पर्वत, ये ब्लॉक माउंटेन का उदाहरण है। कैसे है, मान लीजिए ये ऐसा था, ये हिस्सा ऊपर चला गया, ये इससे नीचे आ गए, है ना, तो आगे जाकर के स्थिति ऐसी हो गई होगी सतपुड़ा पर्वत है। तो पर्वतों के निर्माण में भी तो एक ही फंडा नहीं यूज़ कर सकते कि हिमालय पर्वत बना है वैसे सारे पर्वत बने होंगे, रॉकी ऐसे बना होगा, एंडीज ऐसे बना होगा, एटलस ऐसे बना होगा, लेकिन सतपुड़ा के लिए अलग चीज़ें हैं, सतपुड़ा के लिए अलग चीज़ें हैं, पूर्वी घाट पश्चिमी घाट के लिए अलग चीज़ें हैं। तो काफ़ी डिफरेंस है। कहने का मतलब भू आकृतिक विज्ञान या भू आकृतिक भूगोल। सारी बात समझ में। तो ऐसे करके कहने का मतलब भूगोल ही हर विषय की माँ है, सारे सब्जेक्ट्स की जननी भूगोल ही है, बिना भूगोल के पॉसिबल नहीं है। तो भूगोल तो एटलीस्ट आना ही चाहिए, भूगोल और राजनीति तो हर विद्यार्थी को आनी आनी चाहिए। अब ये भूगोल की शाखाएं हैं। भौतिक भूगोल में क्या होता है, सिद्धांत दर्शन शास्त्र में क्या क्या होता है, विधि एवं तकनीक में क्या क्या होता है, ये इस टाइप इंट्रोडक्शन चैप्टर है ये, इसमें इतनी बातें आपको कभी मिलेगी नहीं, पर यह है कि ये फंडामेंटल बहुत तैयार होते हैं इससे। फिर भूगोल की शाखाओं में प्रादेशिक अध्ययन करना, प्रादेशिक विकास, प्रादेशिक विश्लेषण, प्रादेशिक योजना, तो उसको स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, मध्य, सूक्ष्म, ये ऐसे कॉन्सेप्ट हैं कि 11th class के अंदर इनको पूरी व्याख्या नहीं की जा सकती है, बहुत डिटेल है, बहुत ज़्यादा डिटेल है। लेकिन ये कि अगली आगामी जो कक्षाएं होंगी उनके लेक्चर्स में इनको एक एक तरीके से समझाया जा सकता है, क्योंकि अगर यहाँ समझाया जाएगा तो मेरे हिसाब से बंद कर दोगे geography पढ़ना ही, ठीक है। तो इसलिए हम इसको स्किप ही करेंगे फ़िलहाल तो। अब इस चैप्टर पे आएंगे हम लोग, सेकंड चैप्टर, क्योंकि आना इसी पे था, पढ़ना इसी को है, समझना इसी को है, ज़्यादा माथापच्ची इसी को लेकर के है, क्योंकि बच्चों का जो दिमाग ख़राब होता है वो यही सब्जेक्ट है, यही टॉपिक है, सबसे ज़्यादा दिमाग ख़राब होता है उनका, क्योंकि फंडामेंटल्स प्रॉपरली तैयार होते नहीं है, फंडामेंटल्स जो हैं प्रॉपरली तैयार होते नहीं है और वो चालू हो जाते हैं बस कि प्रैक्टिकल नंबर है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, प्रैक्टिकल मार्क्स मिल जाएंगे और काम आसान हो जाएगा, तो उससे पार पड़ेगी नहीं, तो इसलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। और इसमें फर्स्ट टॉपिक है आरंभिक सिद्धांत, पृथ्वी की उत्पत्ति। अब पृथ्वी की उत्पत्ति इंसान पढ़ेगा तो जाहिर सी बात है उसको ब्रह्मांड पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि पृथ्वी भी तो पार्ट है ब्रह्मांड का, सोलर सिस्टम का ही पार्ट है, तो पहले उसको ब्रह्मांड आना चाहिए। अगर उसे ब्रह्मांड आ जाएगा तो सीधी सी बात है पृथ्वी की गुत्थी और बाकी ग्रहों की गुत्थी भी समझ में आ जाएगी। और पृथ्वी पे होने वाले जो विकास के चरण हैं, जब कभी महाद्वीप बनेंगे, कभी महासागर बनेंगे, तो वो चीज़ें भी इसको क्लियर होती जाएगी। तो मेन फंडा यही कि समझना यही है आपको। अब देखो एक विद्वान है इसमें, इमैनुअल कांट। जब आप पढ़ते हो बिग बैंग, जब सर्वमान्य सिद्धांत तो बिग बैंग ही है, बिग बैंग थ्योरी।
अब अगर बिग बैंग पे बात करें या इससे पहले की बातों पे बात करें तो जो भी चरण रहे हैं पृथ्वी के या उस ब्रह्मांड की गुत्थी को सुलझाने के, उस पर हमने ऑलरेडी लेक्चर रिकॉर्ड कर चुके हैं। सीरीज वाइज सारे लेक्चर्स रिकॉर्ड है, बिग बैंग तक तो बिल्कुल रिकॉर्ड है। तो ज़्यादा जो ज्ञान के हैं भाई, जिनको ज़्यादा ज्ञान पिपासु हैं, वो वहाँ जाके उसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं, आराम से बैठेगी उनके दिमाग के अंदर। लेकिन यहाँ फिर भी सत्रह सौ पचपन में है इमैनुअल कांट एक व्यक्ति, हम्म, अब ये इमैनुअल कांट एक व्यक्ति हैं, जर्मनी के हैं, और ये एक सिद्धांत देते हैं अपना, और वो सिद्धांत है गैसियस हाइपोथेसिस है, वायव्य परिकल्पना। अब इस वायव्य परिकल्पना में इन्होंने क्या बताया, कुछ फंडे बताए। देखो परिकल्पना है, जैसे मतलब हाइपोथेसिस कहते हैं, हाइपोथेसिस और थ्योरी। बिग बैंग क्योंकि एक थ्योरी है, प्रमाण मिल चुके हैं इसके कि हाँ वास्तव में साहब ऐसा ही हुआ होगा, बाकी कौन समझा सकता है ब्रह्मांड की गुत्थी को। लेकिन जिन लोगों ने प्रमाण दिए लेकिन वो प्रमाण आगे जाके नकार दिए गए, वो हाइपोथेसिस कहलाएगी। तो थ्योरी और हाइपोथेसिस में इतना अंतर है। तो फाइनल जो थ्योरी पढ़ेंगे हम वो बिग बैंग थ्योरी ही पढ़ेंगे हम, साहब ये है वो। लेकिन जिसमें हम बात करेंगे कि हाइपोथेसिस कि हाँ उस समय तो मान ली गई पर आगे जाकर के किसी ना किसी कारण से नकार दी गई, वो ये है, ठीक है। तो हाइपोथेसिस, तो फर्स्ट पॉइंट इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड में कोई पिंड है और वो पिंड एक तो ठंडा है यानी शीतल है, दूसरा वो ठोस है और तीसरा गतिहीन है। तीन चीजें। और जो वायव्य परिकल्पना इन्होंने बताई ना, इसके पीछे उन्होंने न्यूटन के ग्रेविटी के नियम को लिया है, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम को अपनाया है। तो हम यूँ मान लें कि वायव्य परिकल्पना में गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत काम करेगा, सही बात है। तो हुआ क्या कि गुरुत्वाकर्षण की वजह से कणों में टकराहट हुई। जैसे मान लीजिए ये कण है, ऐसे मान लें हम लोग, पिंड है, इनों में टकराहट चालू हुई। जैसे ये इससे टकराएगा या फिर ये इससे टकराएंगे या फिर ये इससे टकराएगा या फिर ये इससे टकराएगा या फिर ये इससे टकराएगा, यह सब एक दूसरे से टकराएंगे, है ना। कणों में टकराहट स्टार्ट हुई और इस टकराहट की वजह से।
इनमें ऊष्मा पैदा हुई, ऊष्मा पैदा हुई, ऊष्मा पैदा होने की वजह से इनमें गति पैदा हुई। जाहिर सी बात है सर्कुलेशन स्टार्ट होगा और डिस्क के रूप में ये रोटेट करना चालू कर दिए। अब डिस्क के रूप में रोटेट करना चालू कर दिए तो हुआ क्या, अपकेंद्रीय बल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, की चीज़ों का केंद्र से बाहर निकलना, छोड़ के भगना उसे। तो इनमें अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल की वजह से बाहर निकलने लगे वो, और नौ छल्ले निकलने लग गए। अब वो नौ छल्ले, जैसे एक बार निकल गया Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, इस टाइप से। और छोटे छोटे कुछ टुकड़े रह गए, वो एस्टेरॉयड बेल्ट रह गई बीच में। जैसे देखते हैं ना हम लोग कि ये तो रही मार्स, ये जुपिटर, और ये तो गलत बन गया थोड़ा सा, ये सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, और इधर हमारी पृथ्वी, और इधर वीनस, इधर मरकरी, और इधर सन, है ना। तो ये जो बीच में बेल्ट सी बनी हुई है ना, ये एस्टेरॉयड बेल्ट है, ये वो है जो प्रॉपरली पिंड नहीं बन सके, प्रॉपरली कोई ग्रह नहीं बन सके। तो इमैनुअल कांट साहब ये बात कहते हैं कि ऐसा कुछ हुआ होगा, ठीक है, इनको खुश करने के लिए मान लेते हैं ऐसा कुछ हुआ भी होगा। तो ये वायव्य परिकल्पना है, आगे जाके पिट गई थी ये भी। फिर नेक्स्ट एक और हाइपोथेसिस आई, लाप्लास, ये एक फ्रांस के, ठीक है, ये फ्रांस के हैं, और इन्होंने जो हाइपोथेसिस दी है निहारिका परिकल्पना, नेबुला हाइपोथेसिस, ठीक है, ये दी इन्होंने। कहने का मतलब ये है कि इन्होंने जो ये हाइपोथेसिस, अच्छा 1796 में दी है ना, ये मैं लिखना शायद भूल गया था, 1796 में। तो इन्होंने जो ये बताया ना कि कांट की कुछ गलतियों को दूर करने की कोशिश है कि साहब कांट ने कुछ गलतियां करी है, उन्हें बताने की कोशिश।
और ये साहब कहते हैं कि पहले से ही तप्त था कुछ, गर्म, ठीक है, जो पिंड थे वो पहले से ही क्या थे, गर्म थे और गैसीय अवस्था में थे, वायव्य, नेबुलर, ठीक है, और गतिशील थे। गुत्थी सुलझा दी इन्होंने। गर्म थे और यूं मान लो कि इस दिशा में घूम रहे होंगे, मैं तो देख के आया नहीं, हो सकता है एंटी क्लॉकवाइज भी हो, क्लॉकवाइज भी हो, दोनों तरीके से हो सकता है। तो ना मूवमेंट हो रहा था। अब एक चीज़ देखो, इनमें भी वापस से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, मैं कह रहा हूँ आपको पहले ही कि अगर इन लेक्चर्स में आपको ऐसा लग रहा हो कि भाई यहाँ थोड़ी बेईमानी सी की जा रही है बताने में, तो वो स्पेशली लेक्चर्स रिकॉर्ड है, उसमें आप जाके देख लेना इसमें अपने ही चैनल पे। तो मैं तो सिर्फ 11th class के हिसाब से कि बच्चा geography सब्जेक्ट छोड़ ना दे, तो थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट करके बता रहा हूँ इसमें, है ना। तो हुआ ये कि जैसे ये सर्कुलर स्टार्ट हुआ ना, वापस आपके अंदर ये फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अच्छा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है क्या, देखो आप प्रैक्टिकली समझो एक बार। मान लीजिए कि आपने एक धागे में पत्थर बांधा और उसको घुमाना स्टार्ट कर दिया, वो घूम रहा है, लंबा है धागा तो उसे समय लगेगा, लेकिन आप जैसे धागा छोटा कर दोगे तेज़ तेज़ घूमेगा वो, फिर उसके आप धीरे करते जाओ, धीरे करते जाओ, ढीला करते जाओ, फिर वो लंबा लंबा घूमेगा। तो कहने का मतलब ये है, जब ये कण जो गर्म थे, गैसीय थे, गतिशील थे, इनका टेम्परेचर कम होगा विकिरण के द्वारा। किसके द्वारा? विकिरण, यानी टेम्परेचर का बाहर जाना, चीज़ों का ठंडा होना, गर्म पानी का सर्दियों में ठंडा हो जाना और फिर नहाने की इच्छा ना करना है। तो कहने का मतलब ये है कि जो गर्म पानी है उसमें ऊष्मा का निकल जाना विकिरण के द्वारा, तो ऐसे इसमें से विकिरण के द्वारा ऊष्मा का निष्कासन हुआ, ऊष्मा निकलने लगी धीरे धीरे। तो ये पिंड थे ये धीरे धीरे ठंडे होने लगे। तो ये लो साहब, अब ठंडा कर दो इनको, शीतल। अब जब ठंडे होंगे तो सीधी सी बात है वो सिकुड़ेंगे, पास पास में आएंगे, संकुचन होगा। ये लो साहब, संकुचन हो गया। अब संकुचन होगा तो उनका भार बढ़ेगा, वो भारी होंगे, तो ये लो द्रव्यमान बढ़ गया। तो कहने का मतलब है कि वो धागा छोटा हो गया, तेज तेज घूमने लग गया वो, ठीक है। पहले वो धागा लंबा था और वो धीरे धीरे घूम रहा था, धीरे धीरे उसमें टेम्परेचर निकलने लगा, टेम्परेचर निकलने से वो ठंडा होने लगा, ठंडा होने की वजह से उसमें संकुचन हुआ, फिर धीरे धीरे टाइट हुआ, होता होता धागा नीचे आ गया और द्रव्यमान बढ़ गया और तेज तेज घूमने लगा। और तेज तेज जब कोई चीज़ घूमने लगेगी तो वापस लगेगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, यानी कि अपकेंद्रीय बल। और इस अपकेंद्रीय बल की वजह से टुकड़े होने स्टार्ट हो जाएंगे, छल्ले निकलने बाहर चालू हो जाएंगे और वापस से नौ प्लैनेट्स बन जाएंगे। और जो मूल जो बचेगा वो मूल बचेगा आज का हमारा भगवान सूर्य, ठीक है। तो ये बात समझ में आई कि नहीं आई? आनी चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद एक और हाइपोथेसिस इसके आगे, उसे हम अगले लेक्चर में कर लेंगे, क्योंकि इतना सारा एक साथ जहाँ कुछ नहीं आता हो फिर वहाँ दो दो चीज़ें एक साथ सीख जाना और फिर वो लगातार सिखाना ही बेईमानी हो जाएगी, अन्याय हो जाएगा आप लोगों के साथ, तो अन्याय नहीं करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर उसको बताएंगे हम, ठीक है। इस वाले को ध्यान से देखना, हिंदी मीडियम हो इंग्लिश मीडियम हो, दोनों ही बुक्स के अंदर डिटेल नहीं बता रखी है, सिर्फ नाम दे रखा है Immanuel Kant, Laplace, that's all. James Jeans, Jeffreys, फला ढीम का, ये सब नाम दे रखे हैं, डिटेल किसी में नहीं है। डिटेल समझने के लिए या तो आप गूगल पढ़ो या कोई अच्छी सी किताब पढ़ो geography की। तो मैंने 11th class के लिए थोड़ा अच्छा सा मटेरियल तैयार करके उसे समझाने की कोशिश की। साथ दें और बाकी वाले अगले वाले लेक्चर को देखें। धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।